आपका स्वागत अविनंदन हमारे स्कारिक्रम खेल ग्रवाओं का में आज हम बात करने जा रहा हैं सूर्य के रासि परवत्तंद की जो भी ग्रह हम देखते हैं यह जो भी ग्रह हमारे स्पेस में है जो हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं वो निरंतर भ्रमन करते रहते हैं निरंतर गतिसील रहते हैं आने वाले समय में सूर्य 17 जुलाई से 17 अगस्त तक करक रासी में रहेंगे सूर्य जो की प्रत्यक्स देवता है सूर्य जिससे वनस्पति सूरिय जिसे मौसम, सूरिय जिसे हमारी आँखें देखने का काम करती है सूरिय जिसे आत्मा का कारक बोला गया है, अता जिसकी कुनली में सूरिय बलवान है, उसे आत्मा ग्यान की प्राप्ती होती है सूरिय राजनितिका स्वामी है, सूरिय का समान उनका प्रबत्व देखा जाता है कि सूरी के समान उसकी आबा है तो जिसकी कुणली में सूरी बलवान है वो विक्ति दूसरों पर सासन करेगा उस व्यक्ति दूसरों को कंट्रोल करने वाला माना जाएगा और जिसकी कुणली में सूरी वीक है उस व्यक्ति की नेत्रों म में कमी रहेगी सूरी कमजोर होने से वो व्यक्ति दूसरों के अधीन रहेगा दूसरों के अधीन जीएगा तो ऐसी इस्तिति में सूरी को बलवान बनाने के लिए क्या करना चाहिए कि हर रविवार को गयों गुड़ या तामा का दान करना चाहिए सूरी को जल देना चाहिए सूरी के मंत्रों का जाप करना चाहिए सूरी चालीसा का पार्ट करें या सबसे अच्छी बात है कि 12 आदिति कवच धारण करें क्यों हर माह में जो सूरी बदलता है उसको कोईन को एक नाम दिया गवा है तो 12 सूरी हैं इसलिए 12 आदिति का जाता है और 12 आदिति कोई कंट्रोल करने का नियंतित करने का एक कवच है जिसे दादिति कवच का आगया है वो आप धारण कर सकते हैं उसको बनवाना पड़ेगा और उस कवच को बनाने के लिए आपका नाम पिता का नाम माता का नाम गोतर कास एडरस ये सब देने होंगे और वो कवच सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनेगा और आपके ही काम आएगा तो आज हम बात कर रहे हैं सूर्य के रासी परतन की गोचर की और यह जो कारेक्टर में मून साइन पर आदारीत है अथाथ आपकी रासी से सूर्य किस भाव में जाकर के आपको क्या फल देगा प्रत्यक रासी में सूर्य का विच्रण अलग लग होगा अथाथ मेश रासी पे सूर्य फोर्ता उसमें है व्रस रासी से सूर्य थड़ा उसमें चला जाएगा उस डंग से ही उसका प्रतिफल होगा उस डंग से ही उसका result देखा जाएगा और यही बताने का मेरा उद्देश्य है आज इस program के माध्यम से जिन व्यक्तियों को सूरी का प्रतिफ़ल या सूरी के इंपक्ट पosittyr है, वो यदि उपाय करेंगे, तो उसका प्रतिफ़ल और जिय्दा बैटर मिलेगा, और जिय्दा स्ट्रेंथ में मिलेगा. अथा यदिया आपको 100% की कामना है, और उससे भी ज़्यादा हो जाता है, त रासी से रासी से फोर्ट आउस में आया वा सूर्य सत्रा जुलाई से सत्रा अगस्त तक आपको मानसिक और सारे रिएक व्यथा दे सकता है सारे रिएक समस्यां दे सकता है क्योंकि सूर्य फोर्ट आउस में सूर्य जहां पर रहेगा वहां पर प्रचंड गर्मी देगा अताथ जो भी घर में अट्मॉस्पर है वो अनियंत्रित होगा बेचेनी ज़्यादा रहेगी रूखा विवार ज़्यादा रहेगा सपोर्ट नहीं मिलेगा और भूमी भवन वाहन से समधित समस्याइं सामने आएगी अता जो भी आपकी प्रॉपर्टी है उससे समधित कोईन कोई सम स्वामी है इसलिए गॉर्मेंट से लेटे जो भी समस्याइं या जिसको आप बोल सकते हैं मास को नियंत्रित करने के लिए जो भी होती है वो सूरी से ही देखी जाती है और आपकी रासी कुण्ली में फिप्त आउसका स्वामी फिप्त आउसका अर्थ है स्वंतान फिप्त इस्तिती में आपको आपका स्टाफ या आपके पार्टनस आपको परिशान कर सकते हैं और सूरी सम्मान का प्रतिनी दी है सूरी का मतलब है कॉन्फिटेंस है सूरी का मतलब है एवार्ड रिवार्ड है तो ऐसी इस्तिती में सूरी जब पीडित है तब उस सिचुशन में मा पाए यदि हो सके निरंतर करते रही है कम से कम इस माह तो आपको कर नहीं है सतरा जुलाई से सतरा अगस तक सतरा अगस के बाद में सूर्य जोई चेंज हो जाएगा वहां से काफी बैटर सिचुशन होगी तो साथ ही साथ आपको जो बड़े लोग हैं उच्वर के लोग हैं चाहे वो राज अधिकारी हों चाहे वो राजनेता हों उन लोगों से आपकी मेल बुलाकात होगी संपर्क आपके बढ़ेंगे और उस संपर्के बढ़ने से आपका सम्मान बढ़ेगा आपका वर्चस बढ़ेगा आपका भी नाम समाज में बढ़ेगा मित्रों से और आपकी संतान से आपको सयोग मिलेगा मान समान मिलेगा उससे भी आप लाप कमा पाएंगे अधाद यदि आप कोई प्रोजेक्ट में है कोई का बहुत अच्छा support मिल सकता है संतान या मित्रों के माद्यम से जो enemies हैं जो शत्रू हैं जो आपसे द्वेश रखते हैं चाहे हो कोड कर चली के माद्यम से हो या जो आप आपके अपने competitors हैं जो की business में competition करते हैं यदि आप उनसे पार पाना चाते हैं तब भी यह समय आपके प्रियास तोंगे आपके नियंतरम आएंगे यह निश्चित हैं इस समय जो भी आप प्रियास करेंगे लक्षमी को पाने के लिए अथात income के लिए तो आपको धन की प्राप्ती होगी अथा लक्षमी की प्राप्ती होगी तो साथी साथ इस अवधी में आपको कोई post मिल सकत हैं इस इस्तिती में यह मां आपके लिए काफी बैटर है प्लानिंग करने के लिए घरेली इस्तितियों के लिए यह समय आपको जरूर कोईन कोई बिग गेन बिग एचिवमेंट मिलने वाला है उसलिए आप mentally prepare रहिए अब बात करते हैं मिथुन रासी की तो मिथुन रासी क व्यक्तियों को रासी से second house में सूरी का प्रवेश हुआ है 17 जुलाई से 17 अगस्त तक ये जो एक मैना है इस एक मैने में आपका जो समय है वो समय positive नहीं है क्यों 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 कि आपकी mail बुला का जो होगी वो भी negative लोगों से होगी क्योंकि सूरी का अर्थ है positivity सूरी का अर् है जो भी समाज में उंचे तबके के लोगे चाहे वो राजय अधिकारी हो चाहे वो गौर्मेंट के प्रसासनिक अधिकारी हो आएस ओपेसर हो आएपीएस ओपीसर हो रेवेन्य ओपेसर हो इसका मतलब जो हमारे समाज को नियंतरित करते हैं कंट्रोल करते हैं उन व्यक्ति को रिप्रिजेंट करने का अर्थ सूरिय से आता है जब सूरिय अपने इस्तान से सेकंड हाउस में आ जाएगा तो सेकंड हाउस है धन और संपत्ति का सेकंड हाउस है वानी का सेकंड हाउस है मेंटली स्टेंद का प्रिपेरेशन का तो ऐसी इस्तिति में जो आपकी मेल मुला करने के लिए अपका दिमाग बिएग सकते हैं अप ट्राइग करने को आप आप बार करके देखते हैं। अच्छा पैसा कमा जाएं लेकिन ये ट्राइ आपके लिए बहुत महेंगी पड़ सकती है नेगेटिविटी आपको दे सकती है छोटा सा पीरिड है टेंपरेटी पीरिड है लेकिन छोटा सा पीरिड भी व्यक्ति को जीवन भर की मुसीबत दे सकता है एक बार कोई केस हो गया एक दिन के लिए आपको पुलिस कस्टिडी हो गई जिंदगी भर आपके दिमाग से वो नहीं जा पाएगा लोग भी आपको यही बोलेंगे वो केस का क्या हुआ तो आपने समझदार बनना है आपने स्ट्रॉंग बनना है कि ये बैकाने वाली सिचुशन तो आपको बार ब सिचुशन पैदा करते हैं कि वक्ति को लगता है कि चलो कुछ नहीं फाइदा उठाए जाए मौके का फाइदा उठाए जाए तो आपने इस सिचुशन को बहुत अच्छे डंग से हैंडल करना है कोई भी बैकावय में नहीं आना है क्योंकि जब दिमाग दोतता की और negativity के जाएगा फ्रोड की और जाएगा तो आज ने तो कल आपको उसका परिना भुगतना ही पड़ेगा इसलिए मैं आपको इसला देना चाहता हूं कि आप अपने सरकल पर बहुत ज़्यादा नियंतिंट करें अंजान जगम पर अंजान लोगों से मिल मुलाकात नहीं करें तो बॉग अच्छा है सिर और आँखों में सेकंडा उस राइट आई का है तो इसमन्ठ सक्ति का भी है और मेंटल स्टेंथ के साथ साथ हैड़ेग का भी है तो ऐसे ही समय में सिर का दर्द आखों में प्रॉलम हो सकती है एड्थ आउस पर सूरी की दिस्ति है ऐसे ही समय में आपने दूर करने का उससे आपने टालने की जरूरत है और यह महीना पूरा जहां तक संभव है सुख रहित बीतने वाला है इसलिए जरूरत है आपको सावधान रहने की जरूरत है आपको अपने आपको टैकल करने की समय को टैकल करने की और जो परिस्तियां उसको टैकल करने की 100% यह आपके उपर ही घटित हो जाएगा ऐसा कहीं भी नहीं है जोतिस को अपनी कसोटी पर परकना है जोतिस पर विश्वास करना है अंद विश्वास नहीं करना है यह जरूर ध्यान रखे घर अपनी बासा बोलते हैं उनकी बासा को समझने वाले को जोतिस ही कहा जाता है लेकिन जोतिसी कोई बगवान नहीं है इसलिए आपने practical होकर के जोतिस को अपनाना है strong बनना है practical बनना है और यह सावधा नहीं है यदि आप सावधा नी रहेंगे सावधा नी रखेंगे इसमें नुकसान आपका कम हो जाएगा नुकसान से बच पाएंगे और फाइदा होगा वो भी आपका ही है तो हमारे ये उद्धिश्य है कि आपको नुकसान नहीं देखना पड़े आपको जिंदगी में समस्यान नहीं आए करक रासी रासी के घर में ही सूरी का प्रवेश होगा अथा करक रासी में ही सूरी का प्रवेश होगा सत्रा जुलाई से सत्रा अगस्त तक और ये एक मेना आपको साफदान रहने की ज़ूरत है क्योंकि इसी सूर्य के प्रवेश के कारण आपके मान समान में भी कमी आएगी आपके आचार विचार में भी क्रोध आवेश गुसा ये जलकेगा सूर्य लगने में आने का अर्थ ये डॉमिनिटिंग होना अथात मैं सही हूँ या एक बात आपके दिमाग में घर कर जाएगी और इससे आपके घर वाले भी दुखी होंगे अथात आपसे वादविवाद करने से बचने की कोशिस करेंगे और सूरी लगने में होने से पिता से वेचारिक मद्वेद होते हैं सूरी लगने में होने से व्यक्ति व्यर्थ का उपदेश्ट देता हुआ गूमता है व्यर्थ के ब्रहमन करता है पैसे की हानी करता है और जहां तक संभव हो अपने अधिनस्तों से अथाद पालता है व्यर्थ के छोड़ छोड़ी बातें जिसको की टाला जा सकता है उसको नोटिस करके व्यर्थ में लांचन लगाता है लड़ाई जगड़ा करता है अपने आपको दुखी करता है अपने आपको परेशान करता है सूरी की सीधी जिस्ती इस समय इस एक माह में 17 अगस्त तक घरलियो परिस्तितियां भी आपके लिए ठीक नहीं है वहां से भी आपको वेचारिक मदबेद, वहां से भी आपको रुखापन, वहां से भी आपको कटूता या ये बोच सकते हैं असंतुष्टी ही मिलेगी क्योंकि जहां प्रेम नहीं है जहां सने नहीं है वहां पे आप अपने आपको ज्यादा comfortable महसूस नहीं कर सकते इसलिए जहां तक हो सके इस एक माम में आपको सूरी के करने हैं कुछ भी नहीं कर सकते तो एक काम जरूर करें रोजाना रात को सोते हुए तांबे के पातर में जल बरके अपने सिराने रख दें सुबह उठकर के वो जल पेड़ पोदों में डाल दें इतना करने से भी कुछ पसेंट फल आपको जरूर मिलेगा सूरी को उपाय आप करते रहें उससे आपको राहत जरूर मिलेगी सिंग रासी के व्यक्तियों को रासी से 12th हाउस में सूरी के प्रवेस होने से यात्राइं बहुत अधिक होंगी दूर देशों की यात्राइं होना संभव है एक्समेस ज़्यादा होंगे तो साथ ही साथ सूरी के जस्ति कुंडली में 6th हाउस पर है 6th हाउस से पेट के रोगों को जाना जाता है और सूरी यहाँ भी कबज को देने वाला डिपती रिया उसके लिए सूरी को जाना जाता है पेट के रोगों के लिए सूरी को जाना जाता है तो ऐसे ही समय में expenses बहुत ज़ादा होंगे और expenses वियर्थ के expenses होंगे जिस expenses को करने की ज़रूत नहीं है जो आप खर्च करने के बाद में आप पश्टा सकते हैं ति मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा है जो shopping mall में जाते हैं तो shopping mall में जाते ही सामान को देख करके उनमे expenses कर प्रवती उत्पन हो जाती है जो ही बैग में हाथ में लेकर payment करने के बाद बाद निकलते हैं उनको अपसोस होने लगता है कि जो मैंने नहीं खरीदना चीए था वो मैंने attraction में आकर के खरीद लिया जिसकी ज़रूत नहीं थी तो ये भी समय के अधीन होता है जब समय ऐसा आ आपने ध्यान नहीं दिया और किसी गाड़ी को आपने accident कर दिया उसको चुकाना पड़ेगा क्योंकि आपने उसका नुकसान किया है तो ऐसी situation में false expenses वाली situation आती है कि आपकी लापरवाई के करण आपने नुकसान उठाया है जो बुखार वाले रोग ये भी सूरी के करण हो ऐता कोई नोटिस कोई कोई टेक्स कोई कोई चालान आपका हो सकता है तो राजक की और से भी गौर्नमेंट सेक्टर की और से भी आपको परिशानिया मिलेंगी सूरी आँखों का अधिपती है सूरी ठॵëल्था उसमें left eye का मालिक यहां पर है तो आपको आँखों में समस्य हो सकती है आपका रेटिना डिस्टब हो सकता है या आँखों का परदे को प्रॉलम हो सकती है आपका वीजन में कमी आ सकती है यह सब भी सूरी के कारण है तो ऐसे ही समय में व्यक्ति अपनों से भी विमुक हो जाता है अथाथ आपके अपने ही आपसे सतुता पुन व्यवार क समय सिर्फ और सिर्फ एक माह तक है 17 अगस्त के बाद में साइद ये वाली बातें आपके लिए नहीं होगी लेकिन जो समय है उसको आपने ही पार करना है और उपाई भी आपने ही करने पड़ेंगे क्योंकि उपाई नहीं करेंगे तो आपने इस सिच्वेशन को मेंटेन करना सीखना पड़ेगा ताकि आपको प्रॉलम नहीं आए आईए बात करते है कन्या रासी की 17 जुलई से 17 अगस्त तक ये एक माह आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है उपलब्दियों का समय है आपके लिए गेन का सक्सेस का ड्रीम्स कम ट्रू का ये ये टाइम पिरेड में आपको बोलना चाता हूं रासी से 11 सूरिय आपको गौर्णमेंट सेक्टर से भी लाब कमाएगा अथा आपको राजी की और से भी आपको सपोर्ट मिलेगा करपा मिलेगी यदि कोई केस गौर्णमेंट में चल रहा है तो इस समय यदि आप जो भी अधिकारी हैं जो भी पती मिल सकती है गेन मिल सकता है और उनका मार्गसन प्राप्त होने से भी आपके कई काम हो सकते हैं अथात यह जो माएगा है जो भी आपने बिजनस करना है जो भी आपने जौब करना है जो भी आपने डील करनी है और यह टाइम पिरेड में प्रॉपर्टी से सम्मंदित औ करके यदि आपने effort किया है तो उसमें आपको success ही होगा, success होने का अर्थ यहां पर यह नहीं है, आँख बंद करके सारा पैसा लगा देना है, जो आप already काम करते हैं, मेरे कहने से आपने पैसा नहीं लगाना है, जो आप already काम करते हैं, आपकी calculation है, वो calculation सठीक बैठेगी, इस मा में क्योंकि ग्राओं की पोजिशन ऐसी है, जहां पर की आपको success मिलेगी, आपको lab होगा, environment अच्छा रहेगा, घर वालों से support मिलेगा, आपके घर में मांगलिक कारी हो सकते हैं, और इस समय में spiritualism में रदी होगी, अत्यात्मिक ग्यान की प्राप्ती होगी, अच्छे लोग अगस्त आपके लिए काफी बेटर है, काफी उपलब्दियों बरा है, और साथ साथ में मैं ये बोलना चाहता हूं, कि जो job वाले व्यक्ति हैं, उनको भी कोई और रिवार्ड मिल सकता है, appreciation मिल सकता है, अथा उनको बड़े पद या बड़ा प्रोजेक्ट मिलने की संभाव होना है, बहुत ज़्यादा है, इसलिए आप ready रहिए, तैयार रहिए, आईए, बात करते हैं तुलारासी की, तुलारासी के विक्तियों को रासी से 10 आउस में सूरिय, आपको financial gain के साथ साथ में, जो भी आपका working environment है, जो भी जहां भी आप job करते हैं, जहां भी आप business करते है हैं, वहां पे आपको support मिलेगा, अपने अधिकारियों का भी और अपने से नीचे वाले जो भी आपके friends circle है, जो भी आपके मित्रगणे हैं, या जो भी staff के लोग हैं, वो भी आपको support करेंगे, तो यह समय आपको appreciation का है, जो भी आपके project हैं, उसकी success के कारण आपको पदवर आता है, रासी से 10th, आता 10th house का अत है, जो भी आप काम करते हैं, तो 10th house में सूरिय एक प्रकासे कुल दिपग योग देता है, तो इस situation में आप ऐसा कुछ करेंगे, जिससे आपका खांदान का नाम रोशन हो, व्यक्ति बोलते भी हैं, आपके खांदान में ऐसा चिराग उत पनोई है, जिसने आपका नाम रोशन किया है, तो ये समय ऐसा ही है, जहां से कि आपका नाम रोशन हो सकता है, आपके खांदान का नाम रोशन हो सकता है, एक्स्ट्रा ओर्डिनरी कोई उपलब्दी आपको मिलने वाली है, आपका गोरो बढ़ेगा, मान समान बढ़ेगा, और साथ ही साथ आपको कुछ एक्स्ट्रा ओर्डिनरी लोगों से जो की खास लोग है, समाज के बहुत ततिस्थिक लोग हैं, उनसे मिल मिलाकात होकर के संपक्षूत्र आपके बढ़ने वाले हैं। इसे की लोग आपका अपमान करने पर आमादा हो जाएं या आपकी बुराई करने लगें। ऐसा कैसे हो सकता है? आपने गलत आदमी की साहता कर ली जिसको की समाज अच्छा नहीं बोलता है। तो ऐसी सिच्वेशन में उसके कारण आपकी भी बदनामी हो सकती है। गलत आदम को भी यह दोस्त जेलना पड़ सकता है। अपने से बड़ों से और मित्रों से और अपने छोटे भाई बैनों से आपका वीरोध हो सकता है। क्योंकि नाइन ताउस में आयावा सूरिय थर्ड हाउस को देखता है। थर्ड़ा उसका मतलब गुडविल है। थर्ड़ा उसका मतलब आपका पराक्रम है और आपके मित्रगने बाहु बल है। ऐसे ही समय में यदि कोई प्रॉलम आ जाती है स्वास्ति से समंदित तो आएगी मास्पेसियों से समंदित या कंदों से लेटिड ये समस्यां इस समय में आ सकती है, संभावना है। जो भी आप काम करेंगे, जो भी आप उद्धियम करेंगे, एफर्ट करेंगे, उद्धियम का अर्थ यहां पर एफर्ट से है, जो भी आप काम करेंगे, उद्धियम करेंगे, बिजनस करेंगे, या एक्स्ट्रा इंकम के लिए, पार्ट टाइम जॉब के लिए अपने परियास करें, तब भी आपको उसमें loss उठाना पड़ सकता है honey उठानी पड़ सकती है positive की जगे negative हो सकता है तो ये जो एक माँ है ये अपने बहुत अच्छे डंग से tackle करने की ज़ोते है सावदानी के साथ में पार करने की ज़ोते है क्योंकि ये समय temporary है एक महिना है सरफ एक महिने को आपने बहुत अच्छे डंग से power कर लेना है और जो भी सूरिक उपाय जो मैंने starting में बतला है वो करने की ज़ोते है और इस program के end तक बने रही है तो एक बार उपाय मैं आपको वापस बता दूँगा वो आप note कर सकते है तो सब मिला करके ये जो समय है वो आए में कमी भी देगा तो सारीरिक रोगों की और भी इशारा करता है सूरी के रोग हैं पेट से समंदित सूरी के रोग हैं डिप्तिरिया सूरी के रोग हैं नेत्रों से समंदित और blood pressure आता है high blood pressure सूरी के समंदित देखा जाता है तो ऐसी situation में आपने health को भी tackle करना है, control करना है, अपने स्वास्ते पर ध्यान रखना है और यदि योग करते हैं, exercise करते हैं, तो उसको आपने नियमित करने पर ध्यान देने अब बात करते हैं धनूरासी पर, रासी से 8 ताउस में आया वा सूरिय आपको 17 जुलाई से लगा करके 17 अगस्त तक health problem कर सकता है, आपको कोई प्रॉलम में फसा सकता है, गौर्मेंट की प्रॉलम से समधित, चाह वो कोई notice हो, चाह वो कोई warrant हो, या चाह अरेस्ट हो, ऐसी situation आ सकती है क्योंकि सूरिय 8 ताउस में बैट करके 2 ताउस को देखेगा, 2 ताउस का अर्थ है, आपका mental strength, सूरिय वहाँ पर देख करके उसको द्वैलित करेगा, बहुत ज़्यादा गुसा, बहुत ज़्यादा आवेस और क्रोध के कारण आप अपना अहिद कर सकते हैं, कोईन कोई ल प्रॉलम कर सकता है, blood pressure को high कर सकता है, piles की प्रॉलम दे सकता है, यह सब कुछ रासी से 8 ताउस में आएवेस सूरिय के कारण संबब है, इसलिए आपने health पर ध्यान देना है, तो साथ ही साथ अपने आपको बहुत cool रखना है, बहुत नियंतरिद रखना है, और यदि हो सके, तो एक तामबे का, जो राइटेंड में कड़ा है, वो पहनना है, और हमेशा सूरिय को पाय कब कर सकता है, लोग पूछते हैं, कि कौन से दिन मैं अगर सूरिय का रतन पहनना है, तो आप देखिए सूरिय, जिस वार का कारक है, अतार रवी वार, तो रवी वार को पहला गं मंतर रहे, जो आप जयाअब कर सकते हैं, सूर्य को अर्ग दे सकते हैं, तांबे का पातर लीजेए, ने का लोटा लीजेए, पानी डाल दीजे, पुमकूम डालिए, ठोड़ा सा घुड या चीनी डाल दीजे, लाल पूछते यदि मिल जाता है, आसपास तो बहुत अच्छ होना प्रचोधियात अतत गायतिने मंतर बोलते हुए सूरी को अर्ग दे सकते हैं जुर्माना मुकदमा इस महिने में होना संभव है इसलिए आपने उससे बचने के लिए ट्राई करनी है सबसे पहले ऐसा परिस्ति यदि कोई आ भी जाए तो माफी मांग करके अपने आपको छोटा समझ के निकल लेने में ही बलाई है इको प्रॉल्लम में गुस्से में आकर के सिर्फ अपना अहित कर सकते हैं नुकसान कर सकते हैं रोगों से share में investment regular करते हैं तो इस एक मेने में आपको टाल देना चाहिए बहुत ज़्यादा साफदान रहना चाहिए नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है व्यर्थ के पैसे खर्च होने का योग है और जब जो कि मैंने पहले ही बता है जुर्माना मुकदमा गिरफतार ही हो सकती है तो ऐसी situation में भी जो आपको lawyer करना पड़ेगा वकील करना पड़ेगा तो उसमें भी आपका पैसा खर्च हो सकता है संभावना हैं तो संभावनों को टालना आपकी जिम्मेदारी है हो सकता है मैंने यह बोला है हो सकता है ऐसे संभाव ना है इसलिए हो सकता है को आपने बनाना नहीं है हो सकता है को आपने पूर नहीं करना है उसे बचने की कोशिस करने इतना जरूर ध्यान रखिए अब बात करते हैं अगली रासी मकर रासी आईए बात करते हैं मकर रासी के म रासी से सेवंत आउस में 17 जुलाई से 17 अगस तक सूरी का प्रवेश होगा और इस रासी से सेवंत सूरी के कारण आपको अपने दामपिति सुख में समस्यां आएंगी जीवन साती बीमार हो सकता है या जीवन साती से कुछ ने कुछ समस्यां आकर के मनमुटाव वाली परसित आपका पॉजटिव है लेकिन यहां पर व्यर्थ पैसा खर्च होने का योग है व्यर्थ का अर्थ यहां पर है कि जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है मानलो उसने एड्मिशन कहीं और लेना था लेकिन उसने ट्राई की एक दो जगे और और फिर उसके बाद में उसने भी मना कर दिया एकि नहीं यहां पर लेना है मुझे कहीं और ट्राई करनी है तो उस सिच्वेशन को व्यर्थ का पैसा बरबाद होना बोल सकते हैं ऐसे स्थिति में आपने उस चीज़ का निर्ने लेना है आपने संतान को सही रास्ता दिकाने सही गमार्क दिकाने की ज़र्त है आपने हिसाब किताब के कागच चाए वो सेल टेक्स हो चाए वो जीस्ती हो चाए वो वेट हो और चाही वो और कोई इंकम टैक्स से रिलेटर ओ या एक साइस से रिलेटर ओ जो भी कागच बतन एं जिसको लीडल चली गई हो तो पैनल्टी ना लगे उसके लिए समय पर एक बार कागद चेक कर लिजेगा ताकि कोई समस्या बहुत बड़ी ना हो पाए सूरिय लगने को देखता है अताथ हैड़ेक होना तै है तै का मतलब संभावना है बहुत ज़्यादा बलवान है इसलिए आपने ज़रूत से ज़्यादा केहर करनी है और ऐसे ही समय में अपमान अपयस का खत्रा भी है इसलिए कोई भी गलत कारे करने से गलत बात बोलने से आपको करने चाहिए ऐसी मिसला दे रहा हूं आईए कुम्ब रासी का वैसलेशन करें तो रासी से सिक्स ताउस में आयवा सूरिय आपको हर कारिय में सफलता देगा सत्रों पर विजय देगा तो साथी साथ गौर्रमेंट सेक्टर से भी आपको सपोर्ड मिलेगा आपको साह पर है सुलजने के रास्ते पर होंगी और ये एक माँ आपको काफी फाइनेशल गेन भी होने वाला है अताद थर्ड आउस सिक्स आउस और इलेउंत आउस आपकी रासी से जब जब भी सूरिय आएंगे तब तब आपको गेंद देंगे आपको आगे बढ़ाएंगे अताद के सुख को हानी करेगा क्यों सूरिय का अंदर क्या है सूरिय का अगनी है तो सिक्स आउस रोग का कर्ज का कमपेटिशन का सत्रों का सूरिय वहां जाकर उस चीज़ को जलाएगा तो ये तो आपके लिए बहुत अच्छा है कि आपके रोग जल जाएं सत्रों जल जाएं यदि आप जॉब करते हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि जो जो आपके उच्छ अधिकारी हैं वो आपका सपोर्ट करेंगे आपके खुद के confidence में व्रद्धी होगी आपके खुद के personal influence में उसमें व्रद्धी होगी और आपका खुद का goodwill strength आपका नाम यह सब बढ़ेगा तो सब मिला करके सरीर और मन दोनों स्वस्थ रहने के साथ साथ बहुत अच्छी success मिलने वाली है और यात्राइं जो भी होगी वो भी आपकी बहुत fruitful होगी अतात आपको यश्ट देने वाली लाप देने वाली होंगी तो सब मिला करके यह जो समय है रासी से सिक्स आयवा सूरिय सतरा जुलै से सतरा अगस्त तक आपको बहुत कुछ benefit देगा बहुत कुछ success देगा और आपको जो भी पस्तितिया पहले आपने खराब समय देखा है उसमें से निकलने का मार्क भी देगा इसलिए सब मिला करके यह समय कारी सिद्धी का है सुख प्राप्ति का है इसलिए आप इस समय का सबसे ज़्यादा या ज़्यादा से ज़्यादा उठाने के लिए प्रयास करें मान लोगों को बैग लोग है तो बैग लोग की समस्याओं को इस समय अच्छा है तो उसमें निकलने का प्रयास कर सकते हैं लोगों से मिल लीजिए जो भी आपका केस है जो भी आपकी प्रॉलम से उसके लिए जिन लोगों से मिलने की है उन लोगों से इस समय मिल का भी है application का भी है संतान का भी है तो ऐसे ही समय में अथा 17 जुलई से 17 अगस के बीच में जो मीन रासी के जातक है उनको स्वेम भी रोग हो सकते हैं पेट से समधी रोग फैफड़ों से समधी रोग परिशान करेंगे तो संतान को भी रोग से समधी समस्याएं हो सकती है पैसा कमाते हैं वहां से 17 तक की इस्तिति में इस समय सूरी है तो यह क्या करेगा जो भी उच्छ अधिकारी है उनसे वेमनेश्यता देगा अताथ उनसे वैचारिक मतबेद होंगे आपकी पट्रिये उनसे नहीं बैठ पाएगी और वो आप पर दोशारोपन करेंगे वो इसके लिए आपने सूरी को उपाए करने तता साथ इसाथ आपने अपनी जो कमजोरियां उनको चुपाना भी सीखना है सालीरिक और मानसिक स्ट्रेंथ में कमी आ सकती है तो साथ इसाथ जो भी आपका जौब है वहां पे एन्वार्मेंट भी ठीक नहीं रहने से मानसिक पर स्तिति हैं वो बार-बार आती है एक साल में मतरत एक में सूरी बारा इस्थान परिवर्टित कर लेता है तो बारा मैं से मैं आपको जैसे बतलाया में इससे लगा कर मिहन तक बहुत सी जगह पह सुरी बहुत आपको negative प्रबाव दे रहा है तो बहुत जगह सुरी बहुत positive है तो negative और positive तो दोनों ही आपके जीवन में आएंगे ही आएंगे ऐसी स्तिती में आपने बहुत जादा सावदान रहना है तब क्या होगा mental application को strong करना है अता भ्रहम की स्तिती को नियंतित करने के लिए आपने लिख करके रखना इस्टार्ट करना है क्योंकि लिखावा आपका भी भोलने सकते जो लिख करके follow up करेंगे उससे आपके समस्यां दूर होगी जो रोग है उसके लिए आपने योग का सारा लेना है सूरी के उपाय करके उस चीज़े बचने की कोशिज करनी है और साथ ही साथ यात्राएं जो है वो यात्राओं में नुकसान हो सकता है यात्राओं में समस्यां आ सकती है इसलिए जो बहुत जरूरी यात्राएं उनको करिए और जो जरूरी नहीं है उनको टाल दीजिए अगे लेकर करके चले जाएए तो वहां पर और ज्यादा बैटर समय है क्योंकि परस्तियां एक सी नहीं रहती है समय भी बदलता है, ग्रह नक्षत्री भी बदलता है सब कुछ बदलने से जी सब कुछ बदलने से, आज जो खराब है कल वो अच्छा हो सकता है, और आज जो अच्छा देख रहे हैं, वो कल कोई न कोई प्रॉबलम में आ सकते हैं, इसलिए हमेशा mental prepare करके रखिए, हमेशा एक रास्ते के साथ साथ में एक सब लाइन जरूर सोच करके रखिए, कि इसमें कोई प्रॉबलम आगी मुझे क्या करना है, तो ऐसे विक्ति हमेशा कोई भी अनोनी होने पर ज़्यादा निराश नहीं होते, डिप्रस नहीं क्योंकि उन्होंने सोच के रखा है कैसी situation उन्हें क्या करना है तो यह था सूर्य से सम्मदिद रासिफल प्रतियक रासी को क्या अच्छा या क्या बुरा मिलने वाला है 17 जुलई से 17 अगस तक सूर्य के करक रासी में रहने से प्रतिफल क्या मिलेगा यह मैंने आपको बताया है जिन यह दासी वाले व्यक्तियों को मैंने नेगेटिव बताया है वो व्यक्ति सूर्य से सम्मदिद उपाय कर सकते हैं अतात हर रवीवार को सूर्य उदे होता है वहां से एक गंटे के बीतर आप ग्याहूं गुड या तामबे का दान कर सकते हैं कोई भी मंदिर में तामबे के बरतन भेंट कर सकते हैं भगवान को दान हम दे नहीं सकते हैं हम इत्ते बलवान भी नहीं है भगवान को दान दे पाएं उनको भेटी कर सकते हैं उनकी करपा के लिए हम जो भी मंदिर में पूजा के बढ़तन है वो दे सकते हैं जो भी मंदिर में प्रसाद वित्रन होता है उसमें हम सहभागी बन सकते हैं जो भी नीडी परसन है उनको खाना दे सकते हैं अता ग्याउं दे दिये गुर दे दिये आपने और कुछ भी जो खाने की समगरी है वो आप दे सकते है सूरी के मंतर जाब के लिए ओम ग्रणी सूरिया नमा वो कर सकते है या छोटा सा मंतर है ओम राम रीम रॉम स सूरिया नमा इस मंतर का जाब कर सकते है सूरी चालीसा का पाट कर सकते है यह हो सकता है तो जो कुछ भी उपाय आप से हो सकता है वो करने का प्रियास कीजिए मेरा यह उदेश यह है का आपको पंडित बनाना नहीं है आपको जोतिस बनाना भी मेरा उदेश यह नहीं है तो ऐसा अपना करके हमारी जिन्द की ठीक हो सकती है आपकी जिन्द की ठीक होने का अर्थ है आपका पूरे परिवा ठीक होना क्योंकि वो आपके उपर आधारित है आपके उपर आश्रित है तो आपका सकसेस होना आपका सफल होना सरफ आपका ही दायत्व नहीं है आपके उतना बला करने का प्रयास कीजिए क्योंकि बला ही करेंगे कर बला तो हो बला यह एक सिद्धान्त है इसको अपना करके देखें आपकी जिन्दगी बहुत कुछ अच्छी हो सकती है क्योंकि यदि आपने किसी का बला किया तो आपका बला जरूर होगा स्वस्त रहिए प्रसंद रहिए अपने ख्याल रखिए अपने बच्चों का ख्याल रखिए नमस्कार अपने हैं अ इस रहिं ये अपने हैं इस आ झाल झाल